जय हिंद साथियों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel education first information 2.0 में। साथियों, आज फिर आपकी सेवा में एक बार फिर नए अंदाज में नए तरीके से आज फिर हम प्रैक्टिस करेंगे किसकी, Ma_Political_Science की। यदि आप ma_Political_Science से कर रहे हैं तो आपके लिए यह वीडियो बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि इसमें हम आपको टोटल 46 क्वेश्चन कराएंगे। कितने? टोटल 46 क्वेश्चन कराएंगे जो परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण साबित होंगे। साथियों, यह आपकी पेपर फर्स्ट का तीसरा चैप्टर है। कौन सा? पेपर फर्स्ट का तीसरा चैप्टर जो हम आज इस वीडियो में कवर करेंगे। चलिए साथियों, यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ma_Political_Science की वीडियो और CCS University की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। चलिए बिना रुके वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं। यदि साथियों एक सूचना और देते हैं हम आपको, यदि साथियों आप इसकी पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, वहां से इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, क्योंकि हम संपूर्ण पेपरों की पीडीएफ हम अपने टेलीग्राम चैनल पर अपलोड करेंगे और यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सामाजिक अनुसंधान में तथ्यों की खोज की जाती है। जो आपके सामाजिक अनुसंधान होते हैं उसमें डैश कौन से तथ्यों की खोज की जाती है? तो साथियों इसका आंसर हो जाएगा आपका बी, सामाजिक अनुसंधान में नए तथ्यों की खोज की जाती है। सामाजिक अनुसंधान में नए तथ्यों की खोज की जाती है, तो इसका आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए सेकंड की तरफ चलते हैं। अनुसंधान में सामाजिक तत्व जो सम्मिलित होता है, इसका आंसर है ऑप्शन डी, ऑप्शन डी यानी मानव व्यवहार को सन्निविशिष्ट करना, सांस्कृतिक तत्व का ध्यान रखना, सामाजिक रूप से प्रासंगिक तत्वों को देखना, सामाजिक रूप से प्रासंगिक तत्वों को देखना। इसका आंसर ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरे की तरफ चलते हैं। सामाजिक घटनाएं डैश होती हैं, सामाजिक घटनाएं होती हैं यानी आपका ये आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सामाजिक घटनाएं जटिल होती हैं, सामाजिक घटनाएं जटिल होती हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच, निम्नलिखित में से कौन सर्वे अनुसंधान का प्रकार है? निम्नलिखित में से कौन सर्वे अनुसंधान का प्रकार है? तो इसका आंसर है ऑप्शन डी। कौन कौन से? अनुगमन, संगणना और प्रतिदर्श, प्रतिदर्श। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। Option D, A B C इसमें चार आ जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ चलते हैं। अनुसंधान सामाजिक विज्ञानों के विकास में सहायक है, इसका आंसर है ऑप्शन ए यानी हाँ।
इसका कहने का मतलब यह है साथियों, मैं आपको बताऊं, क्या अनुसंधान सामाजिक विज्ञानों के विकास में सहायक हैं? इसका आंसर ऑप्शन ए हाँ, यानी हाँ, अनुसंधान सामाजिक विज्ञानों के विकास में सहायक हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलते हैं। यदि साथियों आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी वीडियो आपके पास पहुंचती रहे और आप उनका उपयोग करते रहें। साथ ही एक सूचना और देते हैं आपको हम, यदि आप प्रीवियस ईयर का पेपर देखना चाहते हैं तो हमने पहले अपलोड कर दिए हैं अपने यूट्यूब पर, वहाँ आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ आपको आपको प्रीवियस ईयर के पेपर देखने को मिल जाएंगे। और साथ ही एक न्यूज़, हमने 2022 में जितने पेपर होते हैं, सात पेपर होते हैं, सातों पेपरों के वीडियो हमने अपने यूट्यूब पर डाल रखी हैं, आप 2022 की वीडियो देख सकते हैं, जो आपको एक अच्छा स्कोर प्राप्त करने में बहुत मददगार होगी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात की तरफ चलते हैं। राजनीतिक विज्ञान में अनुसंधान की प्रकृति डैश है, यानी क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर है ऑप्शन सी, राजनीतिक विज्ञान में अनुसंधान की प्रकृति वैज्ञानिक है। क्वेश्चन नंबर आठ, प्रयोगाश्रित अनुसंधान का स्थान है। इसका आंसर ऑप्शन बी, वैज्ञानिक अनुसंधान के अंत में, वैज्ञानिक अनुसंधान के अंत में प्रयोगाश्रित अनुसंधान का स्थान है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ, किस शोध में सामाजिक जीवन के व्यवहारिक पक्ष का अध्ययन किया जाता है? तो इसका आंसर है साथियों ऑप्शन सी, व्यवहारिक शोध। साथियों ये क्वेश्चन से पता पड़ रहा, क्वेश्चन में इसका आंसर छुपा हुआ है, किस शोध में सामाजिक जीवन के व्यवहारिक पक्ष का अध्ययन किया जाता है? तो इसका आंसर है व्यवहारिक पक्ष, यानी व्यवहारिक शोध, ऑप्शन सी। व्यवहारिक शोध में सामाजिक जीवन के व्यवहारिक पक्ष का अध्ययन किया जाता है। क्वेश्चन नंबर टेन, वर्णनात्मक शोध का प्रथम चरण कौन सा है? इसका आंसर है ऑप्शन बी, शोध के उद्देश्यों का प्रतिपादन, शोध के उद्देश्यों का प्रतिपादन। क्वेश्चन नंबर दस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, निम्नलिखित में से कौन सा एक अनुसंधान का उपयोगितावादी उद्देश्य नहीं है? साथियों यदि आपको क्वेश्चन में नहीं देखने को मिल जाए तो आप उस पर सबसे पहले अंडरलाइन कर दें, क्योंकि हम जल्दी जल्दी में क्वेश्चन का आंसर गलत देते हैं। क्या कह रहा है क्वेश्चन? निम्नलिखित में से कौन सा एक अनुसंधान का उपयोगितावादी उद्देश्य हम पढ़ लेते हैं, लेकिन क्वेश्चन क्या कह रहा है कि नहीं है, तो हमें इसको सबसे पहले अंडरलाइन कर लेना है ताकि हमारी समझ में आ जाए कि हाँ ये नहीं पूछ रहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सामाजिक तथ्यों की जानकारी। हो गया। क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ चलते हैं। क्रियात्मक शोध कितने प्रकार के होते हैं? क्रियात्मक शोध कितने प्रकार के होते हैं? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए, तीन प्रकार के। क्रियात्मक शोध तीन प्रकार के होते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, वर्णनात्मक अनुसंधान का प्राथमिक उद्देश्य है। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए, मार्गों का वर्णन करना जिस रूप में चीजें हैं। मार्गों का वर्णन करना जिस रूप में चीजें हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह की क्वेश्चन नंबर चौदह, निम्नलिखित में से कौन सा एक अनुसंधान का सैद्धांतिक उद्देश्य नहीं है? इसका आंसर है ऑप्शन डी, सामाजिक घटनाओं पर नियंत्रण। सामाजिक घटनाओं पर नियंत्रण यह एक अनुसंधान का सैद्धांतिक उद्देश्य नहीं है, बाकी ये सब सैद्धांतिक उद्देश्य हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्नलिखित में से कौन सा चरण अनुसंधान नियोजन के चरणों में नहीं है? नहीं है। तो इसका आंसर है ऑप्शन डी, अनुसंधान का डाटा विश्लेषण। अनुसंधान का डाटा विश्लेषण। क्वेश्चन नंबर सोलह, अनुसंधान में क्या सम्मिलित है? तो इसका आंसर है ऑप्शन डी, अनुसंधान में ये सभी सम्मिलित हैं। कौन कौन से? नवीन ज्ञान की प्राप्ति, प्रचलित ज्ञान में संशोधन और ज्ञान का विकास, ये तीनों नव अनुसंधान में सम्मिलित हैं। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये सभी। क्वेश्चन नंबर सत्रह, कौन सा अनुसंधान का उद्देश्य है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये सभी। विशुद्ध ज्ञान प्राप्त करना, समस्याओं का समाधान करना, मानव जिज्ञासा की संतुष्टि करना। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर अठारह, निम्नलिखित में से कौन सा अनुसंधान की प्रकृति से संबंधित नहीं है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, प्राकृतिक घटनाओं से संबंध। प्राकृतिक घटनाओं से संबंध। इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, निम्नलिखित में से कौन सा राजनीतिक विज्ञान में अनुसंधान के महत्व को दर्शाता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये सभी। कौन कौन से? अज्ञानता की समाप्ति में सहायक, ज्ञान के विकास में सहायक, सामाजिक कल्याण में सहायक। तो साथियों इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी, ये सभी। चलिए क्वेश्चन नंबर बीस की तरफ चलते हैं। यदि साथियों आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि Ma_Political_science से जुड़ी हुई जितनी भी वीडियो हैं वो आप तक सबसे पहले पहुंच जाएं और आप उनका फायदा उठा लें। चलिए बिना रुके वीडियो के स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस, किसी घटना के बारे में जानकारी प्राप्त करने अथवा इसके बारे में नवीन ज्ञान प्राप्त करने से संबंधित अनुसंधान को क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए, अन्वेषणात्मक अनुसंधान। ऑप्शन नंबर ए, बीस का आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, किसी व्यक्ति, परिस्थिति अथवा समूह की विशेषताओं का सही चित्रण करने के उद्देश्य से किए जाने वाले अनुसंधान को क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर साथियों ऑप्शन बी हो जाएगा, वर्णनात्मक अनुसंधान। क्वेश्चन नंबर इक्कीस का आंसर बी, वर्णनात्मक अनुसंधान। क्वेश्चन नंबर बाईस, कौन सा शोध उद्योग के लिए उपयोगी है? जो आप उद्योग करते हो उसमें कौन सा शोध उद्योग के लिए उपयोगी है? तो साथियों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, व्यवहारिक शोध। व्यवहारिक शोध उद्योग के लिए उपयोगी होता है। क्वेश्चन नंबर तेईस, किस शोध की प्रकृति निदानात्मक होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, क्रियात्मक शोध की प्रकृति निदानात्मक होती है। क्वेश्चन नंबर तेईस का आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस, व्यवहारिक शोध पर बल देने वाले विद्वान राजनीतिक विज्ञान को कैसा विज्ञान मानते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मूर्त विज्ञान। मूर्त विज्ञान कौन मानते हैं? व्यवहारिक शोध पर बल देने वाले विद्वान राजनीतिक विज्ञान को मूर्त विज्ञान मानते हैं। तो साथ ही इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, किस शोध में राजनीतिक जीवन के सैद्धांतिक पक्ष का अध्ययन किया जाता है? किस शोध में राजनीतिक विज्ञान के सैद्धांतिक पक्ष का अध्ययन किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा साथियों ऑप्शन डी, विशुद्ध शोध। कौन सा? विशुद्ध शोध में राजनीतिक वैज्ञानिक पक्ष का अध्ययन किया जाता है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस का डी आंसर हो जाएगा। क्या? विशुद्ध शोध में राजनीतिक विज्ञान के सैद्धांतिक पक्ष का अध्ययन किया जाता है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, भूतकालीन घटनाओं से संबंधित अनुसंधान को क्या कहा जाता है? तो इस, इसका आंसर है ऑप्शन ए, ऐतिहासिक अनुसंधान। ऐतिहासिक अनुसंधान भूतकालीन घटनाओं से संबंधित अनुसंधान को कहा जाता है। इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, किसने ऐतिहासिक अनुसंधान की वैज्ञानिक पद्धति को अनुप्रयुक्त माना है? इसका आंसर हो जाएगा option A, J W West ने। किसने? जे डब्ल्यू वेस्ट ने। सत्ताईस का आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, ऐतिहासिक अनुसंधान में किसका प्रयोग नहीं किया जाता है? इसका आंसर हो ऑप्शन ए, क्षेत्रीय अध्ययन का। क्षेत्रीय अध्ययन का प्रयोग ऐतिहासिक अनुसंधान में नहीं किया जाता है। क्वेश्चन नंबर उनतीस, क्वेश्चन नंबर उनतीस, किस शोध का प्रयोग सामाजिक समस्या को हल करने के लिए किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, क्रियात्मक शोध। ऑप्शन ए उनतीस का ए, क्रियात्मक शोध। क्वेश्चन नंबर तीस, क्रियात्मक शोध का प्रारंभ किस देश में हुआ? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अमेरिका में। अमेरिका में क्रियात्मक शोध का प्रारंभ हुआ। क्वेश्चन नंबर इकतीस, द एलिमेंट ऑफ रिसर्च पुस्तक के लेखक कौन हैं? द एलिमेंट ऑफ रिसर्च पुस्तक के लेखक कौन है? इसका आंसर हो जाएगा option D, F L Whitney. इकतीस का option D, F L Whitney इसका आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर बत्तीस, परीक्षणात्मक शोध कितने प्रकार के होते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तीन प्रकार के होते हैं। परीक्षणात्मक शोध तीन प्रकार के होते हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, निम्नलिखित में से कौन सा प्रायोगिक अनुसंधान का एक प्रकार है। इसका आंसर ऑप्शन डी, ऑप्शन सभी, यानी ये सभी। केवल पश्चात परीक्षण, पूर्व पश्चात परीक्षण, कार्येतर परीक्षण, यानी इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये सभी। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, इनमें से कौन सा अनुसंधान अभिकल्प के प्रकार का नहीं है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अंतर्वस्तु विश्लेषण। ऑप्शन सी, चौंतीस का ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, अंतर्वस्तु विश्लेषण। पैंतीस, विशुद्ध अनुसंधान का उद्देश्य है ज्ञान के लिए ज्ञान, ज्ञान के लिए ज्ञान। क्या है? विशुद्ध अनुसंधान का उद्देश्य होता है ज्ञान के लिए ज्ञान। क्वेश्चन नंबर पैंतीस का बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, अनुसंधान प्रारूप का अर्थ है, अनुसंधान प्रारूप का अर्थ है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, निर्णय निर्धारित करने की प्रक्रिया। निर्णय निर्धारित करने की प्रक्रिया, यह अनुसंधान प्रारूप का अर्थ है। चलिए क्वेश्चन नंबर सैंतीस, वैज्ञानिक अनुसंधान में इसका आंसर है ऑप्शन डी, प्रयोग केवल मान्यताओं को परावर्तित करते हैं। प्रयोग जो हैं वो आपके केवल मान्यता को परावर्तित करते हैं। ये क्या है? वैज्ञानिक अनुसंधान जो होता है उसमें क्या होता है? वैज्ञानिक अनुसंधान में प्रयोग केवल मान्यताओं को परिवर्तित करते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतीस का आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, अनुसंधान में नीति परिचायक है, अनुसंधान में नीति परिचायक है, इसका आंसर ऑप्शन हो जाएगा डी, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर अड़तीस का option D right answer. Question number उनतालीस, यदि साथियों आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी वीडियो आपको मिलती रहे। चलिए क्वेश्चन नंबर उनतालीस, साथियों आपका लाइक में कुछ नहीं जाता, हमें मोटिवेशन मिलता है, आप वीडियो को लाइक करते रहें। आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर लें। क्वेश्चन नंबर उनतालीस की तरफ चलते हैं। पीवी यंग ने वैज्ञानिक अनुसंधान में कितने चरणों का उल्लेख किया है? पीवी यंग ने वैज्ञानिक अनुसंधान के कितने चरणों का उल्लेख किया है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चार चरणों का। पीवी यंग ने वैज्ञानिक अनुसंधान में चार चरणों का उल्लेख किया है। क्वेश्चन नंबर चालीस, यह किसने कहा है? किसी समस्या का ठीक प्रकार से निर्धारण करना इसका आधा समाधान है। क्वेश्चन नंबर चालीस का आंसर हो जाएगा एक ऑफ। एक ऑफ ने कहा है कि समस्या का ठीक प्रकार से निर्धारण करना इसका आधा समाधान है। क्वेश्चन नंबर चालीस का ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, मूलभूत शोध को जिस अन्य नाम से जाना जाता है वह है। क्वेश्चन नंबर चालीस इकतालीस का आंसर डी हो जाएगा, विशुद्ध शोध, आधारभूत शोध, ए तथा बी दोनों। तो इसका आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों हैं, तो ये सभी।
इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बयालीस, विशुद्ध शोध से सन्निहित है। विशुद्ध शोध से सन्निहित है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सिद्धांत और नियमों की खोज। क्वेश्चन नंबर बयालीस का सिद्धांत और नियमों की खोज। चलिए क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, निम्नलिखित में से कौन सा शोध विवरणात्मक शोध में सम्मिलित है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये सभी। कौन कौन से? राजनीतिक परिस्थिति से संबंध शोध, राजनीतिक घटनाओं से संबंध शोध, राजनीतिक प्रणालियों से संबंध शोध। तो क्वेश्चन नंबर तैंतालीस का ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चवालीस, विश्लेषणात्मक शोध में सबसे पहला चरण है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, संकलित सामग्री का आलोचनात्मक परीक्षण। क्वेश्चन नंबर चवालीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, समन्वेषणीय शोध सामान्यतः होता है, तो इसका आंसर हो, हो जाएगा ऑप्शन ए, गुणात्मक। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस का आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, गुणात्मक। आज के इस वीडियो का साथियों ये लास्ट क्वेश्चन है, आज की इस वीडियो का ये लास्ट क्वेश्चन है। व्याख्यात्मक शोध में प्राकल्पना, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दो या अधिक परिवर्तनों के बीच संबंध को व्यक्त करती है। क्या कह रहा है? व्याख्यात्मक शोध में प्राकल्पना क्या करती है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दो या दो, दो या अधिक परिवर्तनों के बीच संबंध को व्यक्त करती है। साथियों ये आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन हो गया। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी वीडियो आपको मिलती रहे। चलिए साथियों यहीं तक। कल की वीडियो में हम आपको चैप्टर चार लेकर आएंगे, पेपर फर्स्ट का चैप्टर चार, ये कल की वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। चैप्टर का नाम है गुणात्मक पद्धतियाँ। क्या? गुणात्मक पद्धतियाँ। चलिए साथियों यहीं तक। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि Ma_private_political_science की संपूर्ण वीडियो आप तक पहुंच सकें। चलिए यहीं तक, धन्यवाद।